Hello everyone, welcome back on my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे। हम भी बहुत अच्छे से हैं। सो, अभी आप सोच रहे होंगे मैं आपके साथ ये क्या शेयर कर रही हूँ, तो उससे पहले मैं आपको बता दूँ, ये जो व्लॉग है ना, ये व्लॉग मेरे पति देव जी के बर्थडे से पहले का है, ठीक है। तो ये मान लीजिए ट्वेंटी दिसंबर को पति देव जी का बर्थडे था और ये उससे पहले का व्लॉग है, ठीक है, ट्वेंटी दिसंबर से पहले का है। सो, यहाँ पर अभी हो रहा है, क्या हो रहा है पता है, ये फ्लोर जो लगी हुई है ना टाइल्स वगैरह, सो इसकी हो रही है घिसाई, ठीक है। तो ये तो पहले से ही लगी थी हमारे यहाँ पे, ये मार्बल, सॉरी मार्बल है ना, तो ये पहले से ही लगा हुआ था। तो बस इसकी क्या है कि घिसाई करवा रहे हैं, क्योंकि छत में घिसाई हुई थी, छत में फ्लोर टाइल्स लगी थी ना, सो उसकी घिसाई करवाई थी। तो ये हुआ कि चलो हाथ के हाथ आंगन की भी जो बाहर के पोर्च एरिया उसमें भी करा लेते हैं। सोच आप ये सोच रहे होंगे ये क्या मैं अभी आपको दिखाने लगी। सो ये नायका से आया है पार्सल, और जो कि मैंने मंगवाया था, तो वो मैं आपके साथ बाद में शेयर करूंगी कि क्या था। और यहाँ पे है मम्मी जी, यस। सो ये है मेरी प्यारी सी सासू माँ। तो मैं और मम्मा अंदर ही हैं, ये देखिए आप लोग। और आज पता है बड़ी अच्छी बात है, आज हमें माँ के हाथ का खाना खाने को मिलेगा गाइज। आज मेरी सासू माँ जो है ना वो बना रही हैं खाना। तो अभी क्या बना रही हैं वो मैं आप लोगों को बताऊंगी। यहाँ पर मेरी प्यारी सी मौसी जी बैठी हैं, ठीक है, मतलब मेरे पति देव जी की मौसी हैं, तो ऑब्वियसली वो मेरी भी मौसी हुई, ठीक है। तो मौसी मौसी ही बोलूँगी मैं उनको, मौसी सासू नहीं बोलूँगी, ठीक है। ये मम्मा है और अंदर किचन में काम कर रही हैं, और साथ ही में बगल में यहाँ पे बैठी हुई हैं बाहर साइड में मौसी जी। सो, यहाँ पे अभी मम्मा ने बोला कि आज मैं बनाऊंगी दाल, ठीक है। तो मतलब उनकी स्पेशल है और मम्मा को बहुत ज़्यादा पसंद भी है अब मसूर की दाल। तो आज वो अपने स्टाइल से बना रही हूँ। और गाइस मैं सच बताऊँ ना, मैं इतनी ज़्यादा, ये देखिए कुकर में चढ़ाया उन्होंने, मैं इतनी ज़्यादा खुश हो गई थी। और क्योंकि मैं इसलिए खुश हो गई थी कि आज हम लोग को मम्मी के हाथ का खाने को मिलेगा। और यहाँ पे मम्मी कह रही थी क्या वीडियो बना रहे हो, फ़ोटो निकाल रहे हो, क्या कर रहे हो, और <laughs> और ऐसी हालत है, ऐसी कंडीशन है, ना कॉम्ब है ना कुछ है, ऐसे क्यों वीडियो बना रहे हो, फ़ोटो निकाल रहे हो। तो मैंने मैंने बोला कोई नहीं मम्मी, हम लोग अच्छे ही लग रहे हैं दोनों लोग, आप चिंता मत करें। तो हम लोग यही करके ऐसे हंसी मजाक कर रहे थे। तो भाई आज मेरे पतिदेव जी को मम्मी के हाथ का खाना खाने को मिलेगा, मैं बहुत ज़्यादा हैप्पी हूँ। मम्मी ने मतलब एक दिन सुबह जो बनाया था वो मैंने बनाया था, एक दिन पहले जो बनाया था वो भी मैंने बनाया था, लेकिन अभी मम्मी बोली आज मैं बना देती हूँ। मैंने कहा ठीक है बना लीजिए आप। तो मम्मी बना रही थी। भाई आज हमको बड़ी ही मतलब दुनिया की सबसे टेस्टी दाल खाने को मिलेगा भाई, आप लोग इतना समझ लो। ऑब्वियसली वो माँ की हाथ की है और पति देव जी को भी मिलेगा। तो बस यही है। अच्छा अभी क्या है ना, यहाँ पे मौसी जी बैठी हुई थी। क्या है ना कि यहाँ पे अभी घर पे चल रहा है काम। आप लोगों ने इस इससे पहले वाला व्लॉग देखा था, पति देव जी के बर्थडे वाला व्लॉग, सो उसमें तो सारा काम हो चुका था, लेकिन जब मम्मी लोग आई थी तो हमारे घर में काम चल ही रहा था तो पतिदेव जी के पास बिल्कुल भी टाइम नहीं था कि वो बैठ के मम्मा से बात कर सके, बिल्कुल भी टाइम नहीं था उनके पास, ठीक है। और यहाँ पे दाल, ये वाली दाल है जो मम्मा ने चढ़ाई हुई है। तो कभी आप लोगों को पता है जब घर में काम चलता है तो कभी कुछ लाना पड़ता है, कभी कुछ लाना पड़ता है बाहर का आइटम, तो उनके पास टाइम ही नहीं हो पा रहा था कि वो बैठ के बात करें। और यहाँ पे ये सब्ज़ी है ना मिक्स वेज, ये बनाऊँगी मैं, ठीक है। दाल तो मम्मा ने चढ़ा दी है और ये वाली सब्ज़ी बनाने वाली हूँ मैं, तो मैं तड़का लगाऊँगी अपने स्टाइल में। अच्छा यहाँ पे क्या है ना कि अभी घर में काम चल ही रहा था और छत का पूरा काम ऊपर घिसाई हो रही थी। आप लोग देखिए पति देव जी के पास पानी पीने का भी समय नहीं होता है, इतने बिज़ी थे वो बैठ के बात भी नहीं कर पाए। मम्मी इतने कम टाइम के लिए आई थी, मतलब बहुत ही कम टाइम के लिए आई थी गाइज़, लेकिन खैर आए, मुझे यही बहुत अच्छा लगा क्योंकि उनका कोई प्लान भी नहीं था जयपुर आने का, बिल्कुल भी प्लान नहीं था। बस ये था कि आ, मम्मी उत्तराखंड आई थी, मम्मी का कुछ काम था, वहाँ से मम्मी ने सोचा था हम वापस चले जाएंगे, लेकिन फिर हम लोगों ने मम्मी को बुला बोला कि नहीं आप आओ आओ, तो फिर मम्मी ने बेचारी आई, बहुत मुश्किल से टाइम निकाल के आई क्योंकि मौसी जी को बहुत जल्दी हो रही थी ना इसकी वजह से, तो फिर मम्मी फिर आए और वापस चले भी गए। और पतिदेव जी के पास टाइम ही नहीं था कि वो बैठ के बात कर सके क्योंकि आप लोगों ने देख लिया बाहर का पूरा काम चल रहा है और जित मतलब तीन चार दिन ये काम ना लगातार चलता रहा। और मैं भी आप लोग को आवाज़ सुनाऊंगी ना, कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा था घर में। जब आप लोगों को पता है जब घिसाई होती ना तो भाई इतनी शोर, समटाइम तो हम इतना ज़्यादा इरिटेट हो रहे थे ये मशीन की आवाज़ से कि मत पूछो। तो पीछे जो मेरे पीछे देखिए मम्मी ने वहाँ पे अमरूद रखा है काट के, बोला कि तुम खा लेना। ये देखिए यहाँ पे मम्मी आपको दिख रही होंगी ना, वहाँ पे अमरूद मम्मी रख रही थी काट के कि भाई खा लेना। मैंने बोला ठीक है मैं खा लूँगी, सो वहीं पे रख दिया मम्मी ने। तो यही था, आप लोगों ने देखा। अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी मशीन की आवाज़, भाई इतनी इतनी तेज़ चल, इतनी तेज़ होती है कि पूछो मत, वो घी घी होता ही रहता है। सो यही है। और मम्मा आई, बहुत अच्छा लगा, बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। और काफ़ी हम लोगों ने मतलब मैं और मम्मी तो काफ़ी टाइम स्पेंड किया हम लोगों ने। इनके पास तो टाइम नहीं था मम्मा के पास बैठने का, क्योंकि वो रात में ही टाइम मिलता था, तब तक मम्मा तो सो चुकी होती थी, मौसी जी सो चुके होते थे, क्योंकि दिन भर तो ये बेचारे उनके साथ लगे हुए थे जो बाहर काम कर रहे हैं ना घिसाई वाले, उनके साथ रहते थे। और उन्होंने छत की घिसाई पूरी कर दी थी तो वो साफ़ तुरंत करना पड़ता है, अदरवाइज़ क्या होता है ना, वो जो भी उसका निकलता है ना लिक्विड, वो क्या है जा पूरा जम जाता है पूरा। सो इसलिए उसको हाथ के हाथ साफ़ करना पड़ता है। तो ये पूरी वही सफाई कर रहे थे छत की, और बस उनको टाइम ही नहीं मिल रहा था बैठने का, बात करने का आ, मम्मा के साथ में। लेकिन मेरे पास तो बहुत टाइम था, मैंने और मम्मा ने भाई बड़ी गपशप करी, बड़े मज़े किए, वाह वाह वाह, बड़ा अच्छा लगा मम्मी के साथ बात करने में। अभी काफ़ी टाइम हो गया था, वैसे तो देखो फ़ोन पे तो बात करते रहते हैं, लेकिन जो आमने सामने बात करने का मज़ा है ना वो ऐसा भाई वैसे नहीं है। तो भाई अभी बड़ा अच्छा लगा और घर में इतनी रौनक है, इतनी रौनक है मम्मी के आने से कि मैं क्या बताऊँ। बच्चे तो भाई इतने खुश, इतने खुश, दादी अब मत जाना, दादी जी मत जाना, बहुत खुश है। तो यहाँ पे मैंने क्या बॉयल्ड आलू कर रखा है, मैं सब्ज़ी में बॉयल्ड आलू डालूँगी, ठीक है। तो यही है अभी हमारे घर का ये व्लॉग है, पुराना व्लॉग है, पतिदेव जी की बर्थडे से पहले का व्लॉग है। मैंने आप लोग को तब मम्मा आई हुई थी और मम्मा का कुछ ज़रूरी काम था उत्तराखंड में, तब इसकी वजह से आए थे। और फिर हम लोगों ने बोला नहीं आप यहाँ भी आओ, और मौसी जी फ़र्स्ट टाइम आए, ठीक है। मतलब जब एक बार और आए थे तब मेरी फ़र्स्ट डिलीवरी हुई थी, मेरा केशव हुआ था। और आप लोगों को पता है कि सवा महीने के बाद फिर मायके जाती हैं लड़कियाँ, तो तब मैं गई हुई थी और मैं थी नहीं तब मौसी लोग सब लोग आए थे, तो मैंने तो देखा नहीं था, मेरे लिए तो यही फ़र्स्ट था, तो मैंने इसीलिए बोला भाई आप आइए। तो इनसे मैंने कहा कि बुलाइए आप, तो फिर मौसी जी लोग आए थे, मौसी जी मम्मा आए थे और वैसे कम दिन के लिए आए थे, लेकिन वही हमारे लिए बहुत था। तो बस यही है, फटाफट से खाना बना लें क्योंकि अभी हम लोगों ने ब्रेकफास्ट किया था और I think आज मैंने ब्रेकफास्ट में आलू के पराठे बनाए थे। तभी तभी मुझे याद आ रहा है क्योंकि ये आलू मैंने उसी टाइम पे ज़्यादा बॉईल किए थे, ठीक है। सब्ज़ी में भी डाल दूँगी ऐसा करके, अच्छा ऐसा सही रहता है। क्या है ना कि पत्ता गोभी तो जल्दी कुक हो जाती है, लेकिन आलू को कुक होने में समय लगता है। हाँ वो बात अलग है कि सर्दियों के आलू हैं जल्दी कुक हो जाते हैं, लेकिन मैंने फिर भी ज़्यादा बॉयल किए थे कि बॉयल्ड आलू ऊपर से मैं डाल दूँगी। सो ऐसा है। और साथ ही साथ मैं अपना काम भी आपके साथ शेयर करती जा रही हूँ, आप लोगों से बातें भी करती जा रही हूँ। देखिए सारे आलू कट गए, थोड़े बड़े बड़े पीसेस मैंने किए हैं। अब मैं फटाफट से सब्ज़ी में ये कढ़ाई में ये जो पत्ते गोभी वगैरह कट के रखे थे, गाजर वगैरह मिक्स वेज, वो मैं डाल रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे भाई मम्मी जी आई, बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा और बच्चों को भी बहुत अच्छा लगा, स्पेशली मेरे पति देव जी को बहुत अच्छा लगा। अच्छा लगता है ना, देखो ना यार, माँ तो माँ ही होती ना। और एक बात हमेशा याद रखना दोस्तों, मैं आप लोगों से ज़रूर कहना चाहूँगी कि जो इंसान आपकी मम्मी की कदर नहीं कर सकता ना, वो आपकी कदर कभी नहीं करेगा, कभी नहीं करेगा। अंदर ही अंदर वो आपकी कदर कभी नहीं करेगा। इसी से हमेशा मतलब मुझे ऐसे ही रहता है कि भाई जो माँ की कदर, जो हमारी माँ की कदर नहीं करता ना, वो हमारी कदर कभी नहीं करेगा। तो भाई माँ तो माँ होती है, है ना। तो बस यही है। और मैं तो इतना समझती हूँ और मैं इसीलिए ये बात आप लोगों को भी बोल रही हूँ कि ये बात सच में याद रखना, जो हमारी माँ की कदर नहीं करेगा वो हमें कभी रिस्पेक्ट नहीं देगा। और ऐसे हमको रिस्पेक्ट चाहिए भी नहीं उस इंसान से जो हमारी माँ की कदर नहीं करते, है ना। क्यों दोस्तों, मैंने सही बोला ना? तो बस यही है। और अभी मैं अपना लंच तैयार कर रही हूँ। और हाँ, आज का व्लॉग कुछ ज़्यादा स्पेशल तो नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने आप लोग के साथ शेयर किया। जो मैंने किया था ना काम घर पे, वही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और देखो व्लॉगिंग का मतलब ही क्या होता है, बस यही होता है, जो भी हमारे काम है वो आपके साथ शेयर करना। और स्पेशल क्या ही करेगा बंदा। अब आप लोग को मतलब ब्लॉग मतलब बढ़िया सा कंटेंट लाने के लिए मैं कहीं घूमने निकल जाऊँ, मैं कहीं बाहर चली जाऊँ, बाहर के वीडियोस बना के, नहीं। मेरी लाइफ में जो रियल है, जो हो रहा है, आप लोग को पता है मेरी, मेरे चैनल का नाम ही यही है, हैप्पी विथ सिंपल लाइफ। मैं अपनी साधारण ज़िंदगी में भी बहुत ज़्यादा खुश हूँ, बहुत ज़्यादा। मेरे चैनल के नाम के अकॉर्डिंग ही मेरे व्लॉग होते हैं और मैं ब्लॉग में चटक मटक भड़क करने के लिए मैं घूमने निकल जाऊँ, मैं घूमने की वीडियोस बनाऊँ, तो मैं ऐसा नहीं कर सकती। मुझे रोज़ के रोज़ घूमना इतना पसंद भी नहीं है, ठीक है। हाँ, कभी कदार की बात अलग है, लेकिन डेली डेली नो वेज। अच्छा, यहाँ एक बड़े मज़े की बात है कि मैंने आप लोगों से बड़ी लंबी चौड़ी बात तो कर ली, लेकिन मैंने ये ख्याल नहीं किया कि भाई बाहर मशीन चल रही है, आप लोग को सुनाई कैसे देगा। और मैंने यहाँ पे खूब बातें की आप लोग से, लेकिन मशीन चलने की वजह से मुझे यहाँ पे सारा व्लॉग मुझे वॉइस ओवर करना पड़ रहा है। भाई आप लोग को कुछ भी सुनाई नहीं देता, इतने इरिटेट हो जाते हैं आप लोग की मत पूछो। अच्छा, यहाँ पे अभी क्या है ना, ये बाल मिठाई है, उत्तराखंड की बड़ी फेमस है और I think ये मिठाई सिर्फ आपको उत्तराखंड में मिलेगी और भाई आप कहीं भी घूम आओ आपको नहीं मिलेगी, ठीक है। मैंने राजस्थान में भी नहीं देखी, मैंने कभी कानपुर में भी नहीं देखी ये मिठाई, कहीं नहीं देखी, सिर्फ उत्तराखंड की स्पेशल बाल मिठाई। और मुझे इतनी ज़्यादा पसंद है, मुझे बहुत पसंद है। तो भाई मम्मा हमारे लिए स्पेशल लेके आई हैं, तो हम तो भाई आराम से एंजॉय करने वाले हैं और खूब दबा के हमने खाई, ठीक है, बहुत अच्छी लगी। और इसमें पता है कैसे अजीब सा मतलब खोया होता ना, खोए को इतना ज़्यादा पकाते हैं, I think ऐसे ही बनती होगी, खोए को खूब पकाते हैं, खूब पकाते हैं, एकदम चॉकलेट फ्लेवर में लगता है फिर, ठीक है। तो ऐसा रहता है इस मिठाई का और ये बड़ी फेमस मिठाई है उत्तराखंड की, ठीक है। और खाते ही ना क्या स्वाद आता है, बहुत मेरे पतिदेव जी की भी बड़ी फेवरेट है और उनके वजह से मुझे बहुत पसंद आती है, ठीक है। तो ये मिठाई लेके आई थी मम्मा और हम लोग खूब बात कर रहे थे आपस में, साथ में मम्मी भी बैठी हैं बगल में, ठीक है, मम्मा भी बैठी हैं, मौसी जी भी बैठी हैं और मैं यहाँ पे स्वीट्स खा रही हूँ और मैं शायद मम्मा लोग से ही बातें कर रही हूँ, ठीक है। तो ये तो बैठ के बात नहीं कर पाए, लेकिन हाँ मैंने तो बहुत टाइम दिया, मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत ज़्यादा। मैं आप लोग को कैसे बताऊँ, बहुत खुशी हुई। सासू माँ जी घर आई, मुझे बहुत अच्छा लगा। अभी काफ़ी टाइम के बाद आई थी तो अच्छा लगा, ठीक है। और अभी काफ़ी टाइम क्या जुलाई में ही गई थी मम्मा, यहीं से गई थी, तो बस यही। अच्छा अभी देखो यहाँ पे देख रहे हो, अभी भी घिसाई चल रही है। चलिए आप लोग थोड़ी सी इसकी आवाज़ सुनिए। भाई मैं इससे ज़्यादा आप लोग को नहीं सुना सकती, कितनी इरिटेट करने वाली ये आवाज़ है। अच्छा देखिए, जो ये आपको सीमेंटेड दिख रहा है ना, घिसाई के बाद जो उसका निकलता है ना वो पूरा घिसा हुआ, वो ना जाम हो जाता है पूरा, उसको जल्दी जल्दी साफ़ करना पड़ता है। वो देखिए पूरा जमा हुआ है ना, इसको जल्दी साफ़ करना पड़ता है, मतलब जमने नहीं देना चाहिए इस तरह से। तो यही सफाई मेरे पतिदेव जी कर रहे थे। देखो ये पूरा छत उन्होंने साफ़ किया है, घिसाई इन्होंने करी है, घिसाई वाले भैया ने, लेकिन पूरी सफाई पतिदेव जी ने करी है। और यहाँ पे हम लोगों ने मज़े से भैया अपना लंच एंजॉय कर लिया। उसके बाद देखो मैं आपको यहाँ से दिखा रही हूँ छत की पूरा, यहाँ आंगन की पूरी पोर्च की घिसाई हो रही है, ठीक है। तभी तो इतनी वाइटनेस आ गई है अब कि पूछो मत। और यहाँ पे हम लोगों ने लंच अपना एंजॉय कर लिया है, ठीक है, सब लोगों ने, हम लोगों ने एंजॉय कर लिया है। बाकी अभी मम्मा लोग ऊपर आए हुए हैं, मौसी ऊपर आए हुए हैं, क्योंकि आप लोग को पता है हमारा ये रूम नया बना है, ठीक है। इसमें बस खिड़की दरवाजे लगने हैं, तब तो ये पुराना वीडियो था। और ये है पूरा, यहाँ पे देखिए टाइल्स लग चुकी है, फ्लोर टाइल्स लग गई है। तो वही है, मम्मा लोग बातें कर रहे थे। सो गाइज आज के ब्लॉग में बस इतना ही है। I hope आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक छापना, सब्सक्राइब करना। मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all guys.